अभी रक्षाबंधन आने ही वाला है तो अगर आप भी कुछ आसान सी मिठाई की रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो आपको ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। बनाना काफ़ी आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे जिससे भी खिलाएँगे ना, वो आपकी तारीफ़ करते करते नहीं थकेंगे। तो इसके लिए हमें कढ़ाई में डालना है दूध, जो कि मैंने आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे वन बाई फोर्थ कप के करीब मिल्क पाउडर, केसर के कुछ धागे जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो फूड कलर भी डाल सकते हो। और इन सभी चीज़ों को पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा चीनी। और इसके बाद हम गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे मिक्स करके ना गैस का फ्लेम लो करके छोड़ देंगे ताकि ना ये रबड़ी की तरह तैयार हो जाए, यानी गाढ़ा हो जाए। और मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला है ना, तो हमारी रबड़ी और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है पनीर, जो कि 250 ग्राम के करीब है। और अब हम इस पनीर को अच्छी तरीके से ना ग्रेटर से घिस लेंगे कुछ इस तरीके से। आप चाहो तो मिक्सी ग्राइंडर में भी घुमा सकते हो, यानी ग्राइंड कर सकते हो। और अब हम इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून के करीब बारीक वाली सूजी। अगर बारीक वाली आपके पास ना हो तो आप ना सूजी को मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड करके ले लीजिएगा। वन टेबल स्पून के करीब आटा डाल देंगे, गेहूँ का जो आटा होता है ना जिससे हम रोटी बनाते हैं वही। और one by half table spoon के करीब इलायची पाउडर डाल देंगे। और इन सभी चीज़ों को ना पहले मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हाथों की हथेली की सहायता से अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। आपको कैसे पता चलेगा कि अच्छी तरीके से मैश हो गया है या नहीं? तो आपके ना हाथों में ये चिपकेगा नहीं और हाथों में थोड़ा सा तेल आने लगेगा, तो समझ जाएगा कि अच्छी तरीके से मैश हो गया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इसे अच्छी तरीके से स्मूथ कर लेंगे और हम इसे हल्का सा फ्लैट कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो बस अब यह फ्राई होने के लिए तैयार है। तो अब हम इसे हल्की गर्म तेल में डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे उलटते पुलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है तो हम इसे निकाल देते हैं और हमें इसे ना गर्मा गर्म ही रबड़ी में डालना है। तो चलते हैं हम अब रबड़ी की तरफ। तो देख सकते हैं कि हमारा रबड़ी भी बहुत ही अच्छी तरीके से गाढ़ा हो गया है और इसका अच्छा सा कलर भी आ गया है केसर की वजह से। तो अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल के मिक्स कर देंगे और हमने जो फ्राई करके रखा था ना वो इसमें डाल देंगे। और मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। और हम गरम गरम रबड़ी में गर्मा गर्म तैयार किया हुआ ना गुलाब जामुन, मतलब आप जो भी कह लीजिए, उसे डाल देंगे और इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे और इसे ढककर कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच मिनट बाद हम इसे सर्व करेंगे।
आप चाहो तो इसे फ्रीज़ में ठंडा करके भी खा सकते हो और भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये। और अब हम ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर देंगे पिस्ता से। तो लीजिए, अब हमारा टेस्टी सा मिठाई बनकर तैयार है। तो आप भी इसे रक्षाबंधन पे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चलो बाय।